तो आप किस तरीके से DeepSeek का यूज़ कर कर एक mobile app क्रिएट कर सकते हैं और कैसे आप उसको google admob से मोनेटाइज कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप DeepSeek के माध्यम से mobile app क्रिएट कर कर google admob के माध्यम से मनी मेक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर कुछ स्टेप्स को कंप्लीट करना है। तो सबसे पहले आपको DeepSeek के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अगर आपको DeepSeek के बारे में नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, DeepSeek ChatGPT जैसा ही एक ai टूल है जिसके माध्यम से आप यहाँ पर प्रीमियम कंटेंट्स को क्रिएट कर सकते हैं। ChatGPT के ऊपर आपको प्रीमियम कंटेंट क्रिएट करने के लिए पैसे देने पड़ते हैं, पर DeepSeek के ऊपर ऐसा नहीं है। आप यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट में प्रीमियम लेवल्स के कंटेंट को क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको DeepSeek के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे आप DeepSeek के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे, अब नेक्स्ट स्टेप में आपको अपनी ऐप क्रिएट करना है। एंड ऐप क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर कुछ अन्य apps को इंस्टॉल करना है। तो पहली ऐप का नाम है एंड्रॉयड स्टूडियो। तो सिंपली आपको एंड्रॉयड स्टूडियो की मेन वेबसाइट के ऊपर आना है। यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको एंड्रॉयड स्टूडियो की ऐप को डाउनलोड कर लेना है एंड उसको इंस्टॉल कर लेना है। दूसरी वेबसाइट का नाम है कर्सर डॉट कॉम। आपको इसकी मेन वेबसाइट के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको कर्सर की वेबसाइट को डाउनलोड कर लेना है और उसको इंस्टॉल कर लेना है। एंड दोस्तों, दोनों वेबसाइट के लिंक्स आपको मेरे Telegram Channel के ऊपर मिल जाएंगे, तो मेक श्योर आप मेरे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लें। तब आपको इन दोनों वेबसाइट को डाउनलोड करना है और इनको इंस्टॉल कर लेना है। अब आपको अपनी ऐप कैसे क्रिएट करना है उसका प्रोसेस मैं एक्सप्लेन करता हूँ। तो सबसे पहले आपको यह डिसाइड करना है कि आप किस टाइप की ऐप बनाना चाहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर हैबिट ट्रैकिंग ऐप बनाना चाहते हैं तो उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर अपना कंटेंट क्रिएट करेंगे। तो मैं यहाँ पर हैबिट ट्रैकिंग की ऐप बनाना चाहता हूँ। तो उसको बनाने के लिए आपको अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के होम पेज के ऊपर जाना है। पहले आपको यहाँ पर एक फोल्डर क्रिएट करना है, तो इसके लिए आपको राइट क्लिक करना है, न्यू इसके ऊपर क्लिक करना है, फोल्डर इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको अपने फोल्डर का कोई भी नाम दे देना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मेक श्योर आपको पहले यहाँ पर अपना फोल्डर क्रिएट करना है एंड इसको मैं यहाँ पर रख दूंगा। अब आपको एंड्रॉयड स्टूडियो की ऐप को इंस्टॉल कर लेना है और उसको आपको ओपन कर लेना है। तो मैं सर्च इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ से मैं एंड्रॉयड स्टूडियो की ऐप को ओपन कर लूँगा एंड यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, एम्प्टी एक्टिविटी इसके ऊपर क्लिक करना है, नेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर अपने प्रोजेक्ट को क्रिएट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर नाम दे दूंगा हैबिट ट्रैकिंग ऐप, क्योंकि मैं हैबिट ट्रैकिंग ऐप ही बनाना चाहता हूँ। तो यहाँ पर मैं टाइप कर दूंगा हैबिट ट्रैकिंग। इस प्रकार से मैंने यहाँ पर इसका नाम दे दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपने नेम के अकॉर्डिंग पैकेज का नेम दे देना है। अब आपको यहाँ पर लोकेशन का ऑप्शन नज़र आएगा, तो यहाँ पर आपको अपने फोल्डर को सेव कर लेना है। तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड जहाँ पर भी आपने अपने फोल्डर को सेव कर रखा है तो वहाँ से आपको अपने फोल्डर को यहाँ पर ओपन कर लेना है। जैसे कि मैंने डेस्कटॉप के ऊपर अपने फोल्डर को बना रखा है तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर आपको app का ऑप्शन दिखाई देगा, तो इसका नाम भी app है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, ओके इसके ऊपर क्लिक कर दूँगा। तो यहाँ पर हमारी लोकेशन भी सिलेक्ट हो चुकी है जहाँ पर हमारा प्रोजेक्ट सेव होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, एस डी के के अंदर आपको यहाँ पर 12 वाले वर्जन को सिलेक्ट कर लेना है, देन इसके ऊपर आना है, फिनिश इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपका यहाँ पर प्रोजेक्ट बनना स्टार्ट हो जाएगा। कुछ ही मिनटों का समय यहाँ पर बीतेगा और आपका प्रोजेक्ट यहाँ पर बनकर रेडी हो जाएगा। तो हमारा प्रोजेक्ट यहाँ पर बनकर रेडी हो चुका है। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें यहाँ पर अपनी app क्रिएट करना है। वो किसका यूज़ कर कर app क्रिएट करना है, DeepSeek का यूज़ कर कर app क्रिएट करना है। तो मैं इसको मिनिमाइज़ कर दूंगा एंड DeepSeek का यूज़ कर कर app क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं कर्सर का। तो सिंपली आपको कर्सर के ऊपर आना है, इसको आपको ओपन कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर कर्सर को ओपन करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। ओके, अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको अपनी app क्रिएट करना है। तो पहले आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको अपने प्रोजेक्ट को अपलोड करना है। तो उसको करने के लिए हम यहाँ पर अगेन आएंगे एंड यहाँ पर आपको प्रोजेक्ट अपलोड करने का ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको अपने प्रोजेक्ट को अपलोड कर लेना है, जो कि मैंने यहाँ पर कर लिया है। App मेरी यहाँ पर थी, इसको मैंने यहाँ पर क्या कर लिया है, अपलोड कर लिया है। अब आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको इसको, अ, मैक्सिमाइज कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ स्टेप से कमांड देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर कमांड दिया कंट्रोल सी एंड एल, तो आपके सामने यह वाला इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपनी प्रॉम्प्ट डालना है जिसके लिए आप यहाँ पर app बनाना चाहते हैं। प्रॉम्प्ट आपकी यहाँ पर सटीक होनी चाहिए, तभी आपकी यहाँ पर परफेक्ट app क्रिएट होगी। पर उससे पहले आपको यहाँ पर अपना मॉडल सेलेक्ट करना है, मीन्स आपको यहाँ पर DeepSeek को सेलेक्ट करना है ताकि आप DeepSeek के माध्यम से अपनी app क्रिएट कर सकें। तो मॉडल को सेलेक्ट करने के लिए हमें अगेन यहाँ पर आना पड़ेगा। यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, मॉडल्स इसका ऑप्शन नजर आएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको DeepSeek के ऑप्शन दिखाई देंगे, तो यहाँ से आपको DeepSeek को टिक करना है, DeepSeek को टिक कर लेना है, DeepSeek को टिक कर लेना है। फिर आपको यहाँ पर इसको क्लोज कर लेना है, DeepSeek आपको यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा। अगेन आपको कंट्रोल सी एन एल इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर अपनी प्रॉम्प्ट को डाल देना है। तो ऑलरेडी मैंने यहाँ पर अपनी app क्रिएट करने के लिए प्रॉम्प्ट को बना रखा है, तो यहाँ से मैं अपने प्रॉम्प्ट का यूज़र इंटरफेस का, अ, प्रॉम्प्ट कॉपी करूँगा। बेसिकली पहले, पहले मुझे यहाँ पर यूज़र इंटरफेस क्रिएट करना है, तो उसके मैं यहाँ पर प्रॉम्प्ट क्रिएट मैंने कर रखा है, उसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। यहाँ से आपको DeepSeek-R1 इसको चूज़ कर लेना है, देन कोड बेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है।
अब कर्सर एआई यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा। ओके, यहाँ पर थोड़ा गड़बड़ बता रही है, तो अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ से मैं इस वाले मॉडल को चूज़ कर लूँगा, देन कंपोजर इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड इसके ऊपर कॉपी एंड पेस्ट करूँगा। अगेन मैं यहाँ पर इसी को चूज़ करूँगा, देन सबमिट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर क्या करेगा, कर्सर एआई यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट करेगा और DeepSeek भी यहाँ पर अपनी थिंकिंग पावर चलाएगा और आपको यहाँ पर कोड बना कर दे देगा जिसका यूज़ कर कर आप अपनी ऐप बना सकते हैं। तो यहाँ पर DeepSeek ने अपना दिमाग यूज़ करना स्टार्ट कर दिया है और यहाँ पर इसने पूरी जो हमारी प्रॉम्प्ट है उसको एनालाइज किया है और यहाँ पर हमारा कोड बनना स्टार्ट हो गया है जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आपके यहाँ पर कोड बन जाएंगे। अब आपको यहाँ पर कोड को एनालाइज कर लेना है, कोड यहाँ पर ठीक है या नहीं है, और आपकी यहाँ पर ऐप बनकर रेडी हो जाएगी। तो कोड यहाँ पर क्या हो चुके हैं, बनकर रेडी होने स्टार्ट हो गए हैं। तो कुछ ही सेकंड्स का टाइम यहाँ पर समाप्त होगा और कोड आपके यहाँ पर बनकर रेडी हो जाएंगे। देखो हमारे कोड यहाँ पर बनकर रेडी हो चुके हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, एक्सेप्ट फाइल इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर आना है, फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है ताकि हमारे कोड क्या हो जाए, हमारे फोल्डर और हमारे एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर सेव हो जाए। ये करना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ से आपको अपने कोड को सेव कर लेना है। उसके बाद अगेन आपको जाना है एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर एंड यहाँ पर आपको क्या करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपने मॉडल को रन कर कर देखना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ पर मैं इसको रन कर दूंगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ से हम अपने मॉडल को रन कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, इसको रन करना स्टार्ट कर दिया। ओके, तो मॉडल मेरे यहाँ पर रन होना स्टार्ट हो गया है। ओके, तो यहाँ पर मेरा मॉडल क्या हो चुका है, रन हो चुका है। अब मैं यहाँ से क्या कर दूंगा, इसको क्लोज कर दूंगा। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको चेक करना है कि जो आपने यहाँ पर अपनी ऐप क्रिएट की थी, क्या वो ऐप यहाँ पर क्रिएट हुई है नहीं है। तो इसको चेक करने के लिए हम यहाँ पर जाएंगे फोल्डर के ऊपर। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर आपको इंडेक्स वाला फोल्डर दिखाई देगा, क्योंकि मैंने कर्सर के अंदर क्या करा है, इंडेक्स के अंदर ही अपने कोड को क्रिएट किया है। तो यहाँ पर हमें क्या, हमारे जितने भी कोड्स है वो कहाँ पर जाएंगे, इंडेक्स के ऊपर जाएंगे। अब आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करना है एंड इसको आपको ओपन विद क्रोम इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी ऐप यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। देखो हमारी ऐप जो हमने यहाँ पर प्रॉम्प्ट दी थी, प्रॉम्प्ट मैंने यहाँ पर क्या दिया था, प्रॉम्प्ट मैंने यहाँ पर दिया था कि हैबिट ट्रैकिंग ऐप बनाओ जिसका डार्क थीम हो। तो इसका थीम कैसे बना है, पर डार्क ही बना है। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिखा है कलर कोड के, कलर कोड के बारे में मैंने यहाँ पर बताया कि जैसे कि यहाँ पर ग्रीन किसको बताएगा, वेकअप अर्ली को, रेड वर्कआउट को बताएगा। तो ग्रीन इसने बता दिया वेकअप अर्ली को, रेड इसने वर्कआउट को बता दिया है। उसी प्रकार से ब्लू यहाँ पर बताएगा वाटर इनटेक को, तो ब्लू यहाँ पर वाटर इनटेक को बता रहा है। एंड गोल्डन कलर बताएगा नो अल्कोहल को, तो गोल्डन कलर आ जाएगा नो अल्कोहल के तौर पे। एंड साथ में साथ में मैंने यहाँ पर ये भी लिखा है कि लाइन चार्ट बताओ जो ट्रेंड्स को बताएगा, तो यहाँ पर इसने लाइन चार्ट भी बना कर देती है। तो यहाँ पर क्या हो चुका है, हमारी जो ऐप है उसका यहाँ पर यूज़र इंटरफेस बनकर रेडी हो चुका है। पर मुझे यहाँ पर एक वर्किंग ऐप क्रिएट करना है। तो वर्किंग ऐप क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, अगेन एक प्रॉम्प्ट टाइप करेंगे जो कि मैंने यहाँ पर बना रखा है। यहाँ से मैं इस प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लूँगा। अगेन मैं जाऊँगा कर्सर AI के ऊपर एंड यहाँ पर अगेन मैं अपने प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा, देन सबमिट इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। कर्सर ए अगेन यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा। अब मुझे यहाँ पर एक वर्किंग ऐप बना कर दे देगा। ओके, तो कर्सर ने यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर दिया है, साथ में DeepSEEK ने भी यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर दिया है और हमें यहाँ पर फुली फंक्शनल एक ऐप बनकर रेडी हो जाएगी। ओके, तो कुछ ही सेकंड्स का टाइम हमें यहाँ पर टाइम पास करना है, उसके बाद हमारे सामने फुली फंक्शनल ऐप बनकर रेडी हो जाएगी, जो कि मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर कोड बनने स्टार्ट हो गए हैं और कुछ ही मिनट का हम यहाँ पर वेट करेंगे और हमारी यहाँ पर ऐप बनकर रेडी हो जाएगी। ओके, तो कुछ ही सेकंड्स का वेट हम यहाँ पर करते हैं और फिर देखते हैं कि यहाँ कैसी ऐप हमारी यहाँ पर बनकर रेडी होती है। तो कुछ सेकंड्स का वेट हम यहाँ पर कर रहे हैं एंड चेक करेंगे कि हमारी ऐप यहाँ पर कितनी जल्दी बनकर रेडी होती है। तो यहाँ पर कोडिंग होने में थोड़ा बहुत टाइम लग रहा है, तो थोड़ा बहुत हम यहाँ पर टाइम देख लेते हैं। ओके, कुछ ही मिनटों का काम यहाँ पर है और इसके बाद बेहतरीन सी ऐप आपकी बनकर रेडी हो जाएगी। ओके, तो कुछ सेकंड्स का हम यहाँ पर वेट कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर वेट करता हूँ एंड देखता हूँ कैसी ऐप हमारे यहाँ पर बनेगी। तो हम यहाँ पर वेट कर रहे हैं। तो देख सकते हैं कोडिंग यहाँ पर चल रही है और कुछ ही मिनटों का वेट करना है एंड उसके बाद चेक करेंगे कि कैसी ऐप हमारी बनेगी। ओके, तो कोडिंग होने में थोड़ा बहुत टाइम तो लगता ही है, पर यहाँ पर सोचो कि आपको यहाँ पर खुद से मेहनत नहीं करनी पड़ रही है, सारा काम यहाँ पर AI आपको करके दे रहा है, DeepSEEK आपको यहाँ पर काम करके दे रहा है। ओके, तो कोड मेरे यहाँ पर बन चुके हैं। अब आपको एक्सेप्ट फाइल इसके ऊपर क्लिक कर देना है, अगेन यहाँ पर आना है, फाइल इसके ऊपर क्लिक कर देना है, सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है, अगेन एंड्रॉइड स्टूडियो के ऊपर आना है, अगेन आपको यहाँ पर रन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो अगेन मैं यहाँ पर क्या करूँगा, रन इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। ठीक है, रन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको इसको मिनिमाइज़ कर लेना है, इसको मिनिमाइज़ कर लेना है, इसको मिनिमाइज़ कर लेना है। ओके, एंड इसको मैं मिनिमाइज़ कर दूंगा, देन रिफ्रेश इसके ऊपर क्लिक करूँगा, अगेन मैं इस फोल्डर को ओपन करूँगा, इंडेक्स इसके ऊपर क्लिक करूँगा, ओपन विद इसके ऊपर क्लिक करूँगा, गूगल क्रोम इसके ऊपर क्लिक करूँगा और चेक करूँगा कि मेरी ऐप यहाँ पर कैसे बनकर रेडी हुई है। ओके, यू कैन सी हमारी ऐप यहाँ पर कुछ इस प्रकार से बनकर रेडी हुई है। तो अभी तो यहाँ पर आधी ऐप ही बनी है, पूरी ऐप यहाँ पर नहीं बनी है। इसका मतलब कोड यहाँ पर ढंग से अभी जनरेट नहीं हुआ है, तभी हमारे यहाँ पर क्या हुई है, आधी अधूरी ऐप ही बनी है। ठीक है ना, तो यहाँ पर कोड अभी ढंग से क्रिएट नहीं हुआ है, इसलिए यहाँ पर क्या हुआ है, ऐप हमारी यहाँ पर क्या बनी है, हाफ बनी है। ठीक है, तो एक बार अगेन मैं यहाँ पर कोड को कर लेता हूँ।
अगेन हम यहाँ पर क्या करेंगे, कोड को थोड़ा बहुत रिफ्रेश कर लेंगे। तो यहाँ से मैं इसको क्या करूँगा, रिफ्रेश कर लूँगा, ठीक है। ओके, एंड यहाँ पर मैं अगेन कोड को थोड़ा बहुत रिफ्रेश करने वाला हूँ, ठीक है। ओके, ठीक है, रिफ्रेश मैंने कर दिया है। अगेन मैं यहाँ पर इसको क्या करूँगा, सेव करूँगा, ठीक है। अगेन हम यहाँ पर जाएंगे, ठीक है, इसको हम रिफ्रेश करके देखेंगे कि हमारा यहाँ पर कुछ हुआ है कि नहीं हुआ है। ओके, ठीक है, three D sticks keep it up. Okay, अधूरी ऐप बनी है यहाँ पर, सेटिंग्स इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। वैसे ये डायनेमिक ऐप तो यहाँ पर बनी है। ओके ओके एंड ठीक है, दोबारा मैं इसको दोबारा बनाने की कोशिश करेंगे। ओके, अधूरी ऐप अभी यहाँ पर बनी है, तो अगेन हम यहाँ पर क्या करेंगे, अगेन हम यहाँ पर प्रॉम्प्ट देने वाले हैं। तो मैं अगेन यहाँ पर आऊँगा एंड अगेन मैं यहाँ पर जाऊँगा, कहाँ पर, यहाँ पर। अगेन मैं यहाँ से क्या करूँगा, इस प्रॉम्प्ट को कॉपी करूँगा इस तरीके से। अगेन कर्सर के ऊपर आएंगे, अगेन यहाँ पर प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट करेंगे। ओके, देन यहाँ से हम DeepSeek को चूज़ कर लेंगे, देन सबमिट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अगेन मैंने यहाँ पर कोड दिया है, क्योंकि पहला वाला कोड यहाँ पर क्या कर रहा है, अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है, तो अगेन मैंने यहाँ पर कोड दिया है। अब हम यहाँ पर चेक करेंगे कि जो हमारी ऐप यहाँ पर बनकर रेडी हुई है वो कैसी यहाँ पर बनेगी, क्या वो फुल्ली फंक्शनल होगी या नहीं होगी, उसको हम यहाँ पर दोबारा चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने अगेन कमांड दिया है और DeepSeek ने अगेन यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर दिया है। और अगेन हम यहाँ पर चेक करेंगे कि हमारा कोड यहाँ पर प्रॉपरली बना है या नहीं बना है। ओके, देखते हैं। तो यहाँ पर कोड अगेन बनना स्टार्ट हो गया है एंड वेट करते हैं कि कैसी ऐप यहाँ पर बनकर रेडी होती है। ओके, तो थोड़ा बहुत वेट तो करना ही पड़ेगा एंड चेक करेंगे कैसी ऐप हमारी यहाँ पर बनेगी। तो कोड यहाँ पर बनना स्टार्ट हो गया है एंड थोड़ा बहुत वेट तो करना ही पड़ेगा, तभी पता लगेगा कैसा हमारा ऐप यहाँ पर बनकर रेडी हुआ है। ओके, तो यहाँ पर कोडिंग होनी स्टार्ट हो गई है, चेक करेंगे, थोड़ा बहुत वेट कर लेते हैं। <clears throat> ओके, तो पूरी कोडिंग यहाँ पर हो चुकी है। ओके, तो यहाँ पर पूरा कोड का क्या करा है इसने, यहाँ पर अच्छे से वो कर लिया है, ठीक है। ओके, तो पूरा कोड यहाँ पर बनकर रेडी हो चुका है। एक्सएफ फाइल इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, अगेन इसके ऊपर जाएंगे, सेव इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अगेन हम जाएंगे एंड्रॉयड स्टूडियो के ऊपर। ओके, एंड यहाँ पर मैं क्या कर दूंगा, इसको मिनिमाइज़ कर दूंगा, ठीक है। अगेन मैं यहाँ पर जाऊँगा एंड यहाँ पर आपको रन का ऑप्शन नज़र आएगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको एमुलेटर इसके ऊपर भी क्लिक कर देना है एंड चेक करेंगे कि हमारा जो कोड है वो ढंग से क्रिएट हुआ है कि नहीं हुआ है। अगेन मैं यहाँ पर जाऊँगा, ठीक है, इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा एंड ओपन विद गूगल क्रोम, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे एंड चेक करेंगे कि ऐप यहाँ पर कैसे, हाँ बनकर रेडी। तो कंप्लीट ऐप यहाँ पर बनकर रेडी हो चुकी है। इसकी प्रोग्रेस भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, इस प्रकार से बनी है, ठीक है। एंड यू कैन सी इस प्रकार से यहाँ पर ये बन गई है मेरी ऐप यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारी ऐप यहाँ पर बनकर रेडी हो चुकी है एंड जैसे कि देख सकते हैं इस प्रकार से ऐप यहाँ पर बनकर रेडी हो चुकी है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अपनी ऐप बना सकते हैं। ओके, अब क्वेश्चन आता है कि आप अपनी ऐप को किस प्रकार से यहाँ पर एपीके फाइल में चेंज करेंगे। तो एपीके फाइल में चेंज करने के लिए आप अपनी ऐप को किसी भी वेबसाइट के ऊपर होस्ट कर सकते हैं। ऑलरेडी मैं आपको अपनी पिछली वीडियो में बता चुका हूँ कैसे आपको अपनी ऐप को होस्ट करना है। अगर आपको अपनी ऐप को होस्ट करना सीखना है तो आपको हमारी प्रीवियस वीडियो को देख लेना है, आपको यहाँ पर पता लग जाएगा कैसे आप अपनी ऐप को होस्ट कर सकते हैं। अब आपको अपनी ऐप को मोनेटाइज कैसे करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो ऐप को मोनेटाइज करने के लिए आप यहाँ पर इन दो एड नेटवर्क्स का यूज़ कर सकते हैं। तो पहले एड नेटवर्क का नाम है google admob, आपको इसके ऊपर आना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी ऐप को ऐड कर देना है। देन उसके बाद यहाँ से आपको एड यूनिट को क्रिएट करना है, आपको अपनी ऐप के कोड के अंदर अपनी एड यूनिट को ऐड कर देना है और आपकी ऐप के अंदर एड्स होने स्टार्ट हो जाएंगे। जितनी आपकी ऐप के अंदर इंस्टॉल्स आएंगे, जितने बंदे आपकी ऐप को यूज़ करेंगे वहाँ पर उनको एड्स दिखाई देगी और उसके माध्यम से आप यहाँ पर अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। ये भी कैसे करते हैं ऑलरेडी मैं आपको अपनी पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, तो आप हमारी पिछली वीडियोस को देख सकते हैं। नहीं तो आप यहाँ पर यूनिटी एड्स का भी यूज़ कर सकते हैं और इसके माध्यम से भी आप अपनी apps को मोनेटाइज कर सकते हैं। तो सब कुछ आपको यहाँ पर कर लेना है, सब कुछ मैंने आपको ऑलरेडी अपनी पिछली वीडियो में बता रखा है। तो कैसे इसको होस्ट करना है, कैसे एपीके फाइल डाउनलोड करना है, पिछली वीडियो को देख लेना, आपको पता लग जाएगा। और कैसे ऐप को मोनेटाइज करना है उसके लिए भी आप पिछली वीडियो का यूज़ कर सकते हैं और उसके माध्यम से आप अपनी ऐप में कैसे कोड ऐड करते हैं वो भी आपको पता लग जाएगा। फिर भी अगर आपको यहाँ पर डिटेल में पता करना है तो उस केस में आपको कमेंट सेक्शन बता देना है कि आपको इसके ऊपर डिटेल वीडियो चाहिए, कैसे आपको अपनी ऐप को होस्ट करना है, इसके लिए अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और कैसे आपको अपनी ऐप के अंदर कोड्स को ऐड करना है वो भी अगर आपको पूछना है तो उसके लिए भी आपको कमेंट कर देना है, मैं इसके ऊपर डिटेल वीडियो बना दूंगा। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। कैसे आपको अपनी ऐप क्रिएट करना है deepseek का यूज़ करके वो भी आपको समझ में होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।